भारत माता की भारत माता की सबसे पहले मेरी आप सबको एक प्रार्षणा है नौर्थ इसके हमारे सभी भाईयों बहनों के सम्मान में नौर्थ इसके हमारे सभी नागरीकों के सन्मान में आप अपना मोबाईल फोन निकाल करके फ्लेश लाइट चालू कीजिये और नौर्थ इसके सभी नागरीकों का अभिनंदन कीजिये जिन जिन के पास मोबाईल है अपनी फ्लेश चला करके ये नौर्थ इसके नागरिकों का सम्मान है ये नौर्थ इसके बेशभक्ति का सम्मान है ये नौर्थ इसका प्रगति के रास्ते पर जाने का सम्मान है ये नौर्थ इसके लोगों के सम्मान में आपने जो ये मोबाइल फोन के बादेम से प्रकाश पहला आया है ये प्रकाश उनके सम्मान में है, उनके गवरों में है, आपका मैं धन्यवात करता हूँ साथियों, बीते भर्षों में भाजपा मुख्याले ऐसे अनेक अवस्वरों का साक्षी बना है आज हमारे लिए जनता जनार्धन को विनम्रता से नमन करने का एक और अउसर आया है मैं त्रिपुरा, मेगालाए और नागालेंड की जनता का सर जुका कर वंदन करता हूँ उन सब का आभार व्यक्त करता हूँ इन राज्यों की जनता ने बीजेपी और हमारे साती सयोगियों को भरपूर आशिरवाद दिया है मैं आज त्रिपुरा, नागालेंड और मेगावे के बीजेपी कायरकरताओं को भी बहुत बढ़ाई देता हूँ दिल्ली में या अमारे अन्य इलाकों में बीजेपी का काम करना उतना कठिन नहीं है जितना नौर्थिस्ट में है, वहां का कायरकरता हमसे अने गुना मेहनत करता है और इसलिए वहां के कायरकरता विशेश रुप्से अभिनंदन के अधिकारी है आज के नतीजे आप सभी भाजपा कायरकरताओं की मेहनत का परणाम है साथियों आज के चुनाव और इन चुनाव परणामों में देश के लिए दुनिया के लिए बहुत सारे संदेश है आज के नतीजे ये दिखाते हैं कि भारत में लोग तंत्र और लोग तंत्रिक ववस्ताओं पर कितनी आस्ता है एक मजबूत आशावाद है लोग तंत्र की राह पर चलते हुए हर शंका आशंक तंकागा समाधान हो सकता है बडलाव लाया जा सकता है एक समय था जब नौर्थिस्ट में चुनाव होते थे नतीजे आते थे तो दिल्ली में और देश के अन्ने हिसों में उतनी चर्चा ही नहीं होती थी जो चर्चा होती भी थी तो वो चुनावी हिंसा की होती थी बम, बंदूक और ब्लॉकेड की चर्चा होती थी त्रिपुरा में तो हाल ये था कि पहले एक पार्टी के अलावा किसी दूसरी पार्टी का जंडा तक नहीं लगाया जा सकता था और अगर किसी ने लगाने की कोशिश की तो उसको लहु लुहान कर दिया जाता था इस बार इन चुलावों में हमने कितना बड़ा परिवर्तन देखा है भाजपा ने नौर्थ इसकी राजलिती की दिशा ही नहीं उसकी दसा ही नहीं लेकिन एक आत्मे विस्वास से भ़रा हुआ और नई दिशा पर चल पड़ा हुआ नौर्थ इसकी देख रहे हैं आज सुबह से मैं जब टीवी देख पाया इन चुनावों के नतीजे ही चाहे रहे ये सिरफ दीलों की दूरी समाप्त होने का ही नहीं बलकि इन नहीं सोच का प्रतिबिम्ब है अम नौर्थ इस अम नौर्थ इस ना दिली से दूर है और नहीं दिल से दूर है ये यूग परिवर्तन का समय है ये नया इतिहास रचे जाने का समय है मैं नौर्थ इस की शान्ती समृद्धी और विकास का ये समय देख रहा हूँ मुझे याद है कि कुछ दिनों पहले जब मैं नौर्थ इस गया था तो किसी ने मुझे बोला कि मोदी जी आपको अपनी हाफ सेंचुरी के लिए बहुत बहुत बदाई तो मैंने उनको पूछा कि भाई ये कैसी हाफ सेंचुरी आप बता रहे हैं तब उन्हों ने मुझे बताया कि जब से बोले आप प्रधान मंत्री बने है आप पचांस से भी ज़्यादा बार लौरत इसका विजीट कर चुके हैं जो अभी नद्दा जी बता रहे थे साथियों सवाब बढ़ाई का नहीं है लेकिन जब एक नागरिक मुझे ये कह रहा था तब मैं अनुभव कर रहा था कि जाने मात्र से इसके दिल को कितना सुकुन मिल रहा है नौर्थिस के लागयों के दिलों में कितना प्यार उमर करके आया है उसकी वो अभिव्यक्ति थी और तम मुझे लगता था कि महनत कभी ने कभी तो रंग लाती है चुलाव जीतने से भी जाना मुझे इस बात का संतोफ है कि प्रदान मंत्री के कारकार में बार बार नौर्थिस जाकर के मैंने उनके दीलों को जीता है और वो मेरे लिए सबसे बड़ी जीत है मुझे ये संतोफ भी हुआ कि पुर्वत्तर के लोगों को ये एहसास हो रहा है कि आप उनकी उपेच्छा नहीं होती केंद्र की भाजपा सरकार में नौर्थ इसके राज्यों को भी उतना ही महत्व मिलता है साथियों आज बहुत सारे पॉलिटिकल विश्टलेशक बीजेपी की सफलता को समझने का प्रयास कर रहे हैं कुछ हमारे विशेश सुप्चिन तक भी है इन विशेश सुप्चिन तक जिनके पेट में ये सोच सोच करके दर्द होता है कि बीजेपी की जीत का राज क्या है साथियों मैं जादा तो टीवी देख नहीं पाता हूँ लेकिन मुझे लगता है कि साथ अब तक मैंने देखा नहीं है कि इवी एम पर कोई गाली पढ़नी शुड़ू हुई है कि नहीं हुई है लेकिन ऐसे हर सुपचिंतक को मैं बीजेपी की सफलता का रहश्य बताना चाहता हूँ भाजपा के विजय अभ्यान का रहस्य सिपा है त्रिवेणी में त्रिवेणी यानि तीन धाराओं का संगम इस त्रिवेणी की पहली शक्ति है भाजपा सरकारों का कारिय इस त्रिवेणी की दूसरी सक्ति है भाजपा सरकारों की कारिय संस्कृति और इस त्रिवेणी की तीसरी सक्ति है भाजपा के कार्यकरताओं का सेवा भाव ये त्रिवेडी मिलकर बाजपा की शक्ति को वन प्लस वन प्लस वन यानि 111 गुना बढ़ा देते हैं हमने देश को एक नई राजनीती दी है राजनीती के एक नई संस्कृती दी है हमने सबका साथ सबका विकास सबका विश्वास और सबका प्रयास एक नया विकास मॉडल देश को दिया है हमारे काम के तौर तरीकों में कोई भेदभाव नहीं होता हम सबके विकास में भरोसा करते हैं हम सबके लिए सेवा भाव से काम करते हैं हमारी प्रेना है एक भारत स्रेष्ट भारत भाजपा का विकास मॉडल देश हित को सर्वोपरी रखता है हमारे लिए देश प्रथम है देश वासी प्रथम है साथियों हमारे देश में हमें सांसे एक और पोलिटिकल मॉडल रहा जिसमें पहले ऐसा कहते थे कि जो दुरद्रष्टा होते हैं स्टेश्मेन होते हैं वो आने वाली पीडियों का सोचते हैं और पोलिटिशन के लिए कहा जाता था कि वो अगले चुनाव का सोचते हैं तो मुझे किसी ने एक बार कहा तो मैंने का अब कहावत और बदल गई है बोले क्या मैंने का पहले जो स्टेस्टमेंट होते हैं वो अगली पीडी के लिए सोचते हैं पहले कहा जाता था कि पोलिटीशन अगले चुनाव के लिए सोचते हैं शाम को टीवी में उनकी तश्वीर आएगी कि नहीं यहीं जोते रहते हैं और इसलिए जो आसाम चीज़े होती हैं जो ज़रा मुंग में पानी छुड़ जा ऐसी चीज़े होती हैं और जिसे लोगों का अचानी से गुम्राग किया जा सकता है उसी मोडल पर चलने की फैशन बढ़ रही है राज नीति के इस मोडल में कठी लक्षों को हाथ ही नहीं लगाया जाता था तब समस्याओं के ऐसे टान दिया जाता था जैसे उनका कोई अस्तीत्व ही नहीं है समस्या की दर देखना लिए यह पोलिटिकल मोडल कठीनाईयों का हल नहीं करता था बल्कि लोगों के जीवन को लंबे समय के लिए कठिनाई में जीने के लिए मजबूर कर देता था भाजपा ने इस एप्रोच को पुरी तरह बदल दिया है हम सबसे कठिन चीजों को हल करने के लिए कठिन से कठिन मैनत करते हैं और तमाम मुश्किलों के बावजुद समादान के जो भी रास्ते मिले उन रास्तों पर चलने का इमानदारी से प्रयास करते हैं हम यह नहीं देखते कि इस काम को करना कितना मुश्किल होगा बड़कि हम यह देखते हैं कि अगर हमने इस काम को नहीं किया तो लोगों का जीमन और कितना मुश्किल हो जाएगा हमें दर्द होता है हमारी निंद चली जाती है नौर्थ इसका उदारणी हमारे सामने है आजादी के साथ दसकों बाद भी नौर्थ इसके हजारों गावों तक बिजिली नहीं पहुँची थी साथियो क्या 21 सदी में बिना बिजिली की जिंदगी कोई कलपना कर सकता है पहले की सरकारों ने देखा कि वहां तक बिजिली पहुँचाना कठीन काम है इसलिए उन गावों को अंदेरे में छोड़ दिया गया नौर्थ इसके लोगों को घर पक्के घर उनको नल से जल उनके घरों में गैस का कनेक्शन ये उपलब्द कराने ये पहले की सरकारों के काम की सुची में नहीं था क्योंकि उनके लिए न तो उन छेत्रों की परवाथ ही और नहीं ऐसे कठीन कामों को करने का होसला था एरपोर्ट हाइवे रेलवे ये कनेक्टिविटी नौर्फ इसमें इन चीजों के विकास को भी कठीन मान लिया गया था पहले की सरकारे कठीनाईयों से मचती रही और इसकी वज़े से हर परियोजना में देरी होती रही है हमने इन परियोजनाओं को पूरा किया और लगातार मेहनत कर रहे हैं हमारे ऐसे ही प्रयासों की वज़े से आज देश पहली बार गरीबी के खिलाब इतनी मजबूती से लड़ रहा है और मुझे तो खुसी है कि मेरा गरीब भाई भी गरीबी को खत्म करने के लिए मेरे साथ कंदे से कंदा रखा करके महनत कर रहा है इसलिए आज बारत के विकास अब उसकी रफ्तार की तारीब पूरी दुनिया में हो रही है हो रही है अग नहीं हो रही है चावा तरफ गुन सुनाई दे रहे हैं नहीं तुनाई दे रही है साथियों बाज़पा के विजय अभ्यान में जो हमारी त्रिवेणी की तीसरी शक्ति है शीब जी के भी कहते हैं ने त्रीसरा नेत्र सबसे सामर्थवान माना जाता है यह हमारी जो तीसरी सक्ति है वो तीसरी सक्ति हमारे भाज़पा के कायर करता है और मैं उनको बार बार नमन करता हूँ भाज़पा के कायर करता का सेवा भाव अतुल्य है भाज़पा के कायर करता का स्राम और समर्पान अतुल्य है भाज़पा के कायर करता की पैचान उसके अनुसासन से होती है हमारी पार्टी ने बड़ी से बड़ी मुश्किलों को देखा है हमने कठीन से कठीन परिश्चित्यों को सामना किया है लेकिन हमारे कारकर्ता ने मुश्किल से मुश्किल हावातों में भी पार्टी का जंडा बुलंद रखा है भाजपा जब कदम बढाती है तो उसे रोकने के लिए उसके कारकर्ताओं को प्रताडित किया जाता है उनके खिलाब हिंसा की होती है लेकिन वो राष्ट के लिए राष्ट निर्मान के लिए संकल्पित होते हैं इसलिए वो त्याग की पराकास्ता से पार्टी के कदमों को और देश के सपनों को कभी भी तूटने नहीं देते हैं निरंतर आगे बढ़ते रहते हैं जिस पार्टी के पास कार्य हो कार्य संस्कृती हो और ऐसे समर्पित कार करता हो उसके लिए कुछ भी असंभव नहीं है साथियों आज मुझे ये देखकर भी खुशी है हर चुनाव के साथ साथ देश की बेहनों बेटियों का सुरक्षा कवाट बीजेपी के लिए मजबूत होता जा रहा है त्रिपुरा की नौर्थिस्की बेहनों को भी मैं इस भरोसे के लिए विशेश आभार व्यक्तर करता ये बीजेपी का सौभा के रहा है कि हमने नागालेन को पहली राज्य सपा संसर एक महिला को देखरके शुप शुदूवात की आज नागालेन में तो पहली बार महिला उमिद्वार चुनाव जीत कर विदान सभा पहुँची है ये हम सभी के लिए पुरे देश की माता हों बेहनों के लिए गवरों की बात है बीजेपी महिलाओं के सतक्ति करन के लिए प्रतिबद्ध है पी-म आवास योजना में महिलाओं के नाम गर हो जल जीवन मिशन के तहट हर गर पाइप से पानी पहुचाना हो गरिब कल्याण योजना के तहट मुप्त राशन देना हो आउष्मान भारत योजना के तहट पांज लाख रुपीय तक का मुप्त इलाज देना हो मुद्रा योजना के माध्यम से बिना गरंटी लिए दस लाख रुपिय तक की मदद हो ऐसी अनेक योजना का लाब नौर्थ इसकी लाखों बेनों को हुआ है इसलिए उनका बरोसा बाजपा पर लगातार ससकत हो रहा है ऐसे समय में ऐसे समय में जब कुछ लोग मोदी की कब्र खोदने की ख्वाइश कर रहे है जहां मोका पड़ता है कमल खिलता ही जा रहा है खिलता ही जाना है कुछ लोग कटर कटर की पहचान में लगे हुए है वो हर काम बेहिमानी भी कटरता से करते है यह कटर लोग कहते हैं मर्जा मोदी वो कहते हैं मर्जा मोदी देश कह रहे हैं मतजा मोदी मतजा मोदी मतजा साथ्यों आज के चुनाओ नतीजों के बाद कॉंग्रेस ने छोटों के प्रती अपनी नफरत को फिर से जग जाहीर कर दिया कॉंग्रेस कह रही है और अध्यर सुनके कह रहे हैं कि यह तो छोटे राज्य हैं इनके नतीजे उतना माइने नहीं रखते जब दिल में ही भारत को जोडने की भावना ना हो तो ऐसे बोल निकलते हैं यह इन राज्यों के लोगों का अपमान है जन्मत का अपमान है छोटे राज्यों को कांग्रेस बहुत बड़ी गलती कर रही है इसी सोथ की वज़ासे कांग्रेस ने हमेशा देश के गरीब को छोता समझा देश के दलीद पिछलों आदिवाश्यों को छोता समझा कॉंग्रेस ने हमेशा संख्यावल को वोट बैंक को देखते हुए राजनीती की है यही मांसिखता है जिसने आज आजी के बाद देश का बहुत बड़ा नुक्षान किया है जब हमारी सरकार ने गरीब के लिए सवचालों बढ़ाए तो कॉंग्रेस उसे छोटा काम कहती रही जब हमने गरीब के बैंक खाते खुरबाए तो कॉंग्रेस ने उसे भी छोटा काम बताया जब हमने सफाई अभियान चलाया कॉंग्रेस ने छोटा काम मानकर उसका भी मयाख उड़ाया मैं कॉंग्रेस से कहना चाहता हूँ छोटे लोगों से छोटे राज्जों से यही नफराद आपको आगे भी चुनाओं में डुबोने जा रही है आज नौर्थ इसके नतीजों ने बीजेपी के खिलाब वर्षों से चलाए जा रहे एक और प्रप्रेगंडा को भी द्वस्त कर दिया है आप सभी जानते हैं कि कुछ विरोधी द्वों ने और उनके एको सिस्टिम ने हमेशा बाजबा पर एक लेबल चिपकाने की कोशिश की है शुरुआत में बीजेपी को बनियाप पार्टी कहा गया हिंदी पट्टी की पार्टी कहा गया फिर कहा गया कि बीजेपी जिर्फ शहरी मिडलकात की पार्टी है और गाउंग में कोई आधार नहीं है समय के साथ इन सारे मिठकों को बीजेपी ने तोड़ दिया लेकिन इसके साथ ही बिरोधी दलिये कहने लगे कि आधिवाजिक शेत्रों में बीजेपी को उतना समर्थन नहीं है पिछले दस सावों में हमने इस ब्रह्म को भी तोड़ दिया है आज देश का आदिवासी समाजी नहीं दलीत और पिछडे भी भाजपा के साथ है अभी हमने गुजरावाज चुनाव में भी देखा है कि कैसे आदिवासी पट्टे में भाजपा को जबर्दस जीत मिली है चाथियों हमारे आप बर्सों तक माइनोरिटीज को भी बीजेपी का डर दिखाया गया देश विजेश में प्रपगंडा चलाया गया लेकिन अप प्रचार के इस जूट की पोल गोवा के लोग खोलते रहे हैं अम नौर्दिस के लोग भी इस जूट की पोल खोलने में जूट गए हैं नागा लेंड और मेगाले में जहां बहुत संख्य कावादी हमारे क्रिस्चन भाई बहड़ों की है वहाँ बीजेपी के लिए इतना जबर्द समर्थन लगातार बढ़ रहा है वहीं नागा लेंड में लगातार दूसरी बार हमें गड़ बन्वन को आशिरवाद मिला है गोवा में बाजपान लगातार जीत पर जीत का रेकॉर्ड बना रही है मैं जानता हूँ जैसे जैसे कुछ दलोद्वारा फैलाए इस जूट का परदाफास होगा